हेलो नमस्कार दोस्तों, 1 March 2018 की the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम the Hindu के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं वो डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ आई है आज वो मेनली आर्टिकल है वो हमारा वो है Encounter के बारे में एक आर्टिकल है, Encounter और इस Human rights के बारे में। तो यह मेनली GS4 के एथिक्स में केस स्टडी में भी हम यूज कर सकते हैं, वैसे भी GS2 में भी इस आर्टिकल का यूज़ है वो हो जाएगा। तो हम इस आर्टिकल के जो पॉइंट्स हैं वो एक एक करके हम यहाँ पे देख लेते हैं जो हमारे लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट है वो होते हैं। देखो सबसे पहली बात इस आर्टिकल में ये बताई गई है Encounter के बारे में कि भाई एक रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट के बारे में देखते हैं। मेनली इसमें एक यूपी का एग्जांपल दिया गया कि यूपी में एक मूवी रिलीज हुई थी अब तक 56, जो कि Encounter स्पेशलिस्ट के बारे में थी। तो उसको लेके ही आर्टिकल है कि भाई Encounter होते हैं वो Human rights के किस तरीके से अगेंस्ट वगैरह होते हैं, वो सारे पॉइंट्स इस आर्टिकल में दिए गए हैं। सबसे पहले बात आती है जिस रिपोर्ट की हम डिस्कस कर लेते हैं वो आते हैं वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट इंडेक्स के बारे में। तो वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट इंडेक्स है, इसमें इंडिया की रैंकिंग वो आई है 62। कितनी कंट्रीज़ में? 113 कंट्रीज़ में इंडिया की रैंकिंग है 62, और इसमें 44 पैरामीटर हैं, इंडिकेटर है, उनके आधार पे इस रैंकिंग का इस इंडेक्स को निकाला गया है। तो राइटर ये कह रहे हैं देखो इंडिया की जो रैंकिंग है वो अच्छी नहीं है। अब अच्छी क्यों नहीं है, इसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इंडिया में Rule of Law को फॉलो नहीं किया जाता है, मतलब अपनी मनमर्जी के लॉ है वो बना लिए जाते हैं लोगों की तरफ से। Encounter में होता क्या है, देखो Encounter तो ये तो होता है ना कि अगले को मार देना, मतलब एक Encounter क्या है प्रॉपर वे में सोल्यूशंस नहीं है। Encounter क्या है कि जो Rule of Law है उसको ताक पर रख दिया जाता है और फिर उन जो अपने खुद के नियम है उनको यूज करना होता है Encounter मेनली। तो देखो राइटर ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उसको जो लॉ है उनको फॉलो करना चाहिए। मतलब हमारे कानून या हमारे संविधान में जो लॉ बनाए गए, कानून बनाए गए, हमें उनको फॉलो करना चाहिए, ना कि मैन ऑफ लॉ को। जबकि रिसेंटली क्या हो रहा है, Encounter किए जा रहे हैं। और अभी इस बात पे एक दो एग्जाम्पल भी देते हैं कि भाई योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि अभी तक 1200 Encounter हो गए, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, टेररिज्म का हम सफाया कर रहे हैं। देखो वो अच्छी बात है कि हमें जस्टिस वो मिलना चाहिए, बट जस्टिस मिलने का तरीका सही होना चाहिए। हाँ, जो आदमी दोषी है उसको सज़ा मिलनी चाहिए, बट उसके प्रॉपर तरीके से। ऐसा नहीं है ना कि दोषी को सज़ा तो मिल रही है बट वो आप अपनी मनमर्जी से सज़ा दे रहे हो, फिर तो वो तानाशाही वाला सीन हो गया। जैसे यहाँ पे बात आती है हिटलर की कि हिटलर क्या करता था, हिटलर को भी Rule of Law बिल्कुल पसंद नहीं था, वो भी खुद अपने खुद के कानून बनाता था और फिर बोलता था कि मैंने जो बोला मैं जो कर रहा हूँ वही कानून है और बस बहुत मैं फाइनल कर रहा हूँ, वो बहुत अच्छा है। तो राइटर ये कह रहे हैं कि देखो ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि हमारा देश डेमोक्रेटिक कंट्री है और डेमोक्रेटिक कंट्री में होता क्या है, मतलब सारा काम है अकॉर्डिंग टू रूल होता है, वो सारे प्रोसीजर फॉलो की जाती हैं। और जब बात आती है हमारे पड़ोसी देशों की, तो हमारे पड़ोसी देशों की रैंकिंग है वो फिर भी हमारे से ठीक है। तो आप देख सकते हो कि अगर हमारे पड़ोसी देश श्रीलंका जैसी कंट्रीज की अगर रैंकिंग अच्छी आ रही है, इसका मतलब क्या है कि वहाँ पे Rule of Law वो अच्छे से काम कर रहा है और हमारे पे Rule of Law में के Rule of Law के तहत जो नियम है उनको ताक पे रखा जा रहा है। तो राइटर ये कह रहे हैं कि देखो मनमानी और डेमोक्रेसी दोनों ही एक दूसरे के विरुद्ध है। मनमानी करना मतलब क्या है कि Rule of Law को फॉलो नहीं करना, और डेमोक्रेसी क्या होती है कि Rule of Law को फॉलो करना। तो इसीलिए हमें सबसे ज़्यादा फोकस ये उठाना होगा कि भाई Human rights का वायलेशन ना हो और हमें प्रॉपर तरीके से जो जस्टिस होना वो मिलना चाहिए, जस्टिस का तरीका है वो उसको फोकस करना चाहिए। फिर यहाँ पे दो पॉइंट आते हैं, वो आते हैं एक तो आता है Maharashtra control of organised crime act के बारे में। तो इसको मौका इसको मोकाका के नाम से जाना जाता है, MHCOCA, तो इसको मकाको के नाम से भी जाना जाता है, मकाको एक्ट। और दूसरा आता है यूपी का, UP control and organised crime, ये बिल है अभी यूपी वाला जो कि पेंडिंग है। तो राइटर कह रहे हैं कि दोनों ही एक्ट या जो बिल है ना वो दोनों ही एक्चुअली हमारे Human rights के विरुद्ध है, क्योंकि इनमें क्या है, इनमें एक्चुअली जो आप बोल सकते हो कि जो एक तरह से Encounter वगैरह होते हैं इनको प्रायोरिटी दी जाती है जो कि हमारे Rule of Law के विरुद्ध है। तो हमें ऐसे एक्ट या ऐसे कानून नहीं बनाना चाहिए स्टेट गवर्नमेंट को जिससे क्या हो कि जो फ्रीडम ऑफ राइट या फ्रीडम ऑफ स्पीच के जो एक्सप्रेशन, जो भी Human rights का वायलेशन हो रहा हो वो हो रहा हो। क्योंकि देखो अगर Human rights का वायलेशन हो रहा है इसका मतलब क्या है कि डिक्टेटरशिप की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो जो कि हमारी कंट्री के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो इसमें ये कहा जा रहा है कि भाई हिटलर है वो भी नियमों को ताक पर रखता था, फिर एक लिमिट के बाद हिटलर को भी लोग ना पसंद करने लगे थे। क्यों करने लगे थे? क्योंकि तो Rule of Law के तहत अगर जस्टिस होता है तो लोगों को भी अच्छा लगता है कि हाँ भाई न्याय हो रहा है तो न्याय होते हुए दिखना भी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप न्याय कर रहे हो तो आप अपनी मनमर्जी से न्याय कर रहे हो, आपका खुद का अंधा कानून नहीं होना चाहिए। जो प्रॉपर प्रोसीजर है कि भाई जो भी आरोपी है, विक्टिम है, उसको किस तरीके से सजा मिलनी चाहिए, वो पूरे प्रावधान है, पूरी प्रोसीजर हमें फॉलो करनी चाहिए। तो वो सारे पॉइंट्स यहाँ पे दिए गए हैं। तो मेरे लिए जो केस स्टडी थी वो तो यूपी की थी, तो वो तो हम कहीं भी एग्जाम्पल में यूज़ कर सकते हैं, मूवी के बारे में थी। अब चलते हैं आगे। अगला जो आर्टिकल है वो है E-way bill के बारे में। देखो इस आर्टिकल में 2-3 पॉइंट ज़्यादा कुछ काम का था नहीं, तो आपको मैं बेसिकली बता देता हूँ। इस E-way bill वाले आर्टिकल में एक आ गया था कि भाई देखो E-way bill थी वो गवर्नमेंट 1 March से लागू करने वाली थी, बट अभी जीएसटी काउंसिल की मीटिंग होने वाली है और उसमें डिसाइड होगा कि इसको पोस्टपोन करके 1 अप्रैल से लागू किया जाए। क्योंकि देखो जीएसटी का जो सारा प्रोग्राम वगैरह है E-way bill का वो सारा डन हो चुका है, इसके बारे में हमने काफ़ी पहले डिस्कस भी किया है। तो E-way bill में यह प्रावधान था कि भाई अगर कोई भी व्यापारी अपना गुड्स वगैरह ट्रांसफ़र करना चाहता है तो उससे पहले गवर्नमेंट को बताना होगा कि मैं इस गुड्स को यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। इससे यह होगा कि एक तो जो ब्लैक मनी की जाती है और जो सामान से इधर से उधर ट्रांसफ़र करने में जो गफला हो जाता है वो सारे काम नहीं होंगे। तो उन सब के लिए गवर्नमेंट है E-way bill है वो लेके आई है कि व्यापारी, कोई भी व्यापारी अगर अपना सामान किसी एरिया से ए एरिया से बी एरिया में ट्रांसफ़र कर रहा है तो उसको सारी बतानी होगा गवर्नमेंट को पहले कि हाँ भाई ये मेरा सामान है, इस सामान को मैं यहाँ से यहाँ ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, और गवर्नमेंट को एक बिल जनरेट करके दिखाना होता है। ये सारी प्रॉपर प्रोसीजर होती है। अब चलते हैं हम आगे। अगला जो आर्टिकल है वो land acquisition या भूमि अधिग्रहण के बारे में है, जो कि GS 2 and GS 3 दोनों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस आर्टिकल में क्या पॉइंट्स है वो भी हम देख लेते हैं। देखो भूमि अधिग्रहण के जो इस आर्टिकल में land acquisition का जो आर्टिकल है ये कह रहा है कि हमारे देश में जो भूमि अधिग्रहण का जो एक्ट है वो पहले यूज किया जाता था, वो किया जाता था 1894 का, मतलब काफ़ी पुराना एक्ट था। और इस एक्ट आपको पता है कि ऑब्वियसली अंग्रेजों के टाइम का बना हुआ, तो मतलब मनमानी मर्जी थी कि भाई जैसी सरकार चाहेगी वैसे भूमि अधिग्रहण करेगी। तो इसमें क्या था, इसमें तो गवर्नमेंट मनमानी करती थी, मुआवजा जो कंपनसेशन होता है वो बहुत कम देती थी, कई बार तो देती भी नहीं थी, क्योंकि ये केवल इसमें इस एक्ट में ये प्रावधान था कि जब गवर्नमेंट की मर्जी है तो मुआवजा देगी, जब गवर्नमेंट को लगता है कि मुआवजा नहीं देना तो गवर्नमेंट मुआवजा नहीं देगी, मतलब मुआवजा भी कंपलसरी नहीं था। तो जिससे जिस इंसान की या जिस किसान की या जिस फार्मर की जिसकी भी अगर ज़मीन है वो मतलब अधिग्रहित की जा रही है तो उसको कुछ फ़ायदा नहीं होता था, उसको काफ़ी नुकसान होता था कि बात तो उन भूखे मरने की नौबत हो जाती थी। मतलब सीधी सी बात यह है कि 1894 का जो एक्ट था इसमें काफ़ी सारी कमियां थी। इसके बाद में जो भी इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, भाई चलो नया एक्ट लेके आते हैं ताकि लोगों को भी दिक्कत ना हो। इसके बाद में गवर्नमेंट नया बिल लेके आई और नया एक्ट बना, वो बना LARR act. वो कहता है land acquisition rehabilitation and resettlement act 2013। तो इसकी बात की जाए, अब देखो राइटर कह रहे हैं कि इन चलो बिल अच्छा है, जो पुराने वाला बिल था ना 1894 वाला, इससे तो ये बिल अच्छा है, बट ऐसा नहीं कि इसमें भी सारी समस्याओं का समाधान हो गया है, बट ये ऑलमोस्ट फिर भी ठीक ठाक है भाई। पहले में तो कुछ नहीं मिल रहा था, इसमें थोड़ा बहुत कुछ तो किसानों को, जो भी फार्मर्स वगैरह सबको थोड़ा बहुत फायदा हो रहा है। अब इसमें कुछ पॉइंट देख लेते हैं। देखो सबसे पहली बात यह आती है कि जो नया वाला बिल है ना, इसमें तो एक तो इन्वायरमेंट को कर्व किया गया है कि भाई इन्वायरमेंट पे अगर भूमि अधिग्रहण हो रही है तो उससे इन्वायरमेंट पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, कि मतलब भूमि अधिग्रहित होगी तो ऑब्वियसली वहाँ पे कोई ना कोई प्रोजेक्ट लगने वाला है, कुछ ना कुछ काम होने वाला है। तो उस कंडीशन में अगर वहाँ पे काम हो रहा है तो हमारे इन्वायरमेंट को भी तो लॉस हो सकता है ना, तो उस चीज़ को कंसिडर किया जाएगा। अगर इन्वायरमेंट को लॉस ज़्यादा हो रहा है तो भूमि अधिग्रहित वगैरह कैंसिल हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि आजीविका के लाइवलीहुड, कि भाई जिस भी इंसान की भूमि अधिग्रहित की जा रही है उसकी आजीविका को भी देखा जाएगा कि उसका क्या सीन है, वो आदमी भूखे तो नहीं मरने वाला है, उसको एक दूसरे सॉल्यूशन से वो प्रोवाइड करवाए जाएंगे लाइवलीहुड का। इसके बाद में आती है पुनरावास या रिहेबिलिटेशन की, कि भाई किसी भी इंसान या किसी भी एरिया के लोगों को शिफ्ट किया जा रहा है। जैसे एग्जांपल आप ले सकते हो कि सरदार सरोवर डैम बना था, तो सरदार सरोवर डैम बना तो ऑब्वियसली उसके आसपास के एरिया में काफ़ी सारे लोग रहते थे, काफ़ी सारे गाँव हैं, वो एक तरीके से अधिग्रहित किए गए थे। तो मतलब उन लोगों को वहाँ पर पुनरावास या दूसरी जगह पर उनको रिसेटलमेंट है वो किया गया था, तो उनको मुआवजा वगैरह देना, तो वो सारे काम इस बार इस बिल में काफ़ी चीज़ें देखी जाएगी। बट राइटर कह रहे हैं कि सबसे बड़ी जो दिक्कत आ रही है ना इस बार के बिल में, वो आ रही है मुआवजे को लेकर, कि मुआवजा उसमें काफ़ी मतलब उथला पथली है, कि मुआवजे को लेकर काफ़ी सारे टर्म्स एंड कंडीशन क्लियर नहीं है। क्योंकि देखो इसमें एक सबसे बड़ा जो भूमि अधिग्रहण जो 2013 का एक्ट है, इसमें एक सेक्शन 24 है, उसका काफ़ी बड़ा इश्यू है। तो वो क्या है वो हम ढंग से देख लेते हैं। सबसे बड़ा जो पूरा आर्टिकल की जड़ है वो सारी यही है। इसमें यह है कि भाई 2009 से पहले जो भूमि अधिग्रहण की गई थी और अगर उसका मुआवजा नहीं दिया गया है तो जो अधिग्रहित है, जो भूमि अधिग्रहण है वो रद्द हो जाएगा, चाहे निर्माण कंस्ट्रक्शन कुछ भी हो गया हो। मतलब बात यह है कि 2009 से पहले अगर सरकार ने भूमि अधिग्रहण की और उसका मुआवजा नहीं दिया, जिस भी इंसान को मुआवजा देना था उसको अगर मुआवजा नहीं दिया और उसके बाद आपने कह दिया कि भाई हमने तो इस पर कंस्ट्रक्शन कर दिया, हमने तो इस पर होटल खोल दिया, हमने तो इस पर इंडस्ट्री लगा दी, तो भूमि अधिग्रहण कैंसिल हो जाएगा। ये था इसका नया प्रावधान और इसको लेकर काफ़ी सारे विवाद रहे हैं। इसके बाद में आता है कि भाई अब विवाद गए वो देखते हैं। अब यहाँ पे आते हैं सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट। सबसे पहले हम जजमेंट देखते हैं सुप्रीम कोर्ट की 2014 की जजमेंट। 2014 की जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था, वो था पुणे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के था विरुद्ध का सीन था। तो उसका देखो मैं केस वगैरह तो इतना याद नहीं रखना, बस हम सारा वो समझ लेते हैं। इस केस में ये सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट ने कहा था, 3 जजों की बैठक थी इसमें, और 3 जजों के बेंच ने बोला कि भाई जो भूमि अधिग्रहित की गई है और अगर उसका मुआवजा जिस भी कंपनी जिसका कंपनसेशन अगर वो जिस इंसान को, जैसे फॉर एग्जांपल ए पर्सन की भूमि है, उसका मुआवजा अगर नहीं मिला है उसे तो भूमि अधिग्रहण वो रद्द हो जाएगा, चाहे आप वो पैसा इधर उधर कहीं और जमा करा दो। क्योंकि देखो इसमें केस ऐसे गया था, जो पिटीशन था उसने ऐसे बोला कि भूमि अधिग्रहण का जो मुआवजा मिलना था वो बहुत कम था, इसलिए उसने मुआवजा लिया ही नहीं, उसने मना कर दिया कि मुआवजा बहुत कम है। तो उसके से क्या किया गवर्नमेंट ने, क्या किया कि गवर्नमेंट का जो ट्रेजरी बिल होता है स्टेट का, उसमें डाल दिया पैसा कि हाँ भाई हमने तो दे दिया, उसने नहीं लिया तो हम क्या करें, तो हमने पैसा ट्रेजरी बिल में डाल दिया, ट्रेजरी जो फंड होता है स्टेट का उसमें। तो फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ये आप साफ साफ गलत हो, आपने गलत किया है। पुणे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को कहा कि आपको जो पैसा है वो देना था, और अकॉर्डिंग टू जो सेक्शन 24 है उसके तहत क्लियर प्रावधान है कि भूमि अधिग्रहण का मुआवजा जिस भी कस्टमर को नहीं मिला है उसका मतलब भूमि अधिग्रहण कैंसिल हो गया है, तो आपको जो पूरा जो भूमि अधिग्रहण की गई वो सारी वापस करनी होगी। तो ये सारा जजमेंट था। अब बात आती है आगे, देखो ये जजमेंट था 2014 का, बट अभी हुआ क्या, रिसेंटली एक नया जजमेंट आया सुप्रीम कोर्ट की 3 जजों की बैठक आई, 3 जजों की बेंच का ही। उसने क्या किया, इसके जस्ट विरुद्ध डिसीजन दिया। उसने ये बोला कि भाई अगर जो पैसा था एक तरीके से, मतलब नया केस गया था अभी सुप्रीम कोर्ट के जज के पास, जजमेंट के पास, सुप्रीम कोर्ट की सॉरी बेंच के पास, तो सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने ये बोला कि देखो भाई जो भी पैसा था एक तरीके से कंपनसेशन का, अगर वो पैसा कस्टमर ने नहीं लिया है, मतलब मुआवजे वाला जो आदमी है जिसके जो पीड़ित हुआ है उसको पैसा अगर नहीं मिला, उसने पैसा नहीं लिया है, तो उसकी गलती है कि उसने पैसा क्यों नहीं लिया। उसको या तो उस टाइम में बताना चाहिए कि भाई पैसा वगैरह कम है, उसको उस टाइम पे एक्शन लेना चाहिए था। अगर उसने पैसा नहीं लिया और उसके बाद जो पैसा था वो चाहे स्टेट की ट्रेजरी फंड में दे दिया हो या कहीं भी पैसा दे दिया, मतलब पैसा तो गवर्नमेंट की तरफ से दे दिया गया है, इसके बाद चाहे उस पैसे का कुछ भी वो मैटर नहीं करता। तो आप देख सकते हो कि दोनों ही एक दूसरे के विरुद्ध हैं। पहली 2014 की जजमेंट और 2000 जो भी रिसेंटली 2018 की जजमेंट है उसकी बात की जा रही है। तो यहाँ पे राइटर ये कह रहे हैं कि देखो सुप्रीम कोर्ट में आपस में कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, वो अच्छी बात नहीं है कि यहाँ भी स्टार्टिंग में 2014 में भी 3 जजों की बेंच थी और यहाँ भी 3 जजों की बेंच है, तो मतलब 3 जजों की बेंच के निर्णय को 3 जजों की बेंच कैसे चेंज कर सकते हैं? क्योंकि देखो सुप्रीम कोर्ट में आपको पता है इस चीज़ का प्रावधान है कि अगर किसी भी केस का निर्णय अगर डिसीजन वगैरह को मतलब एक तरीके से दोबारा पुनर्विलोकन करना है तो उसके लिए ज़्यादा बेंचों की, ज़्यादा सदस्यों की कमेटी है वो बनानी होती है। जैसे कि स्टार्टिंग में 3 जजों की बेंच का निर्णय होता है, अगर उस निर्णय को हमें पलटना होता है तो हमें कम से कम चार बेंच जो जजेस होते हैं उनकी बेंच होनी चाहिए, या 5 की, 6 की, 7 की, 8 की, ऐसे होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि 3 के निर्णय दिया गया तो 3 का ही, 3 जजों की नई बेंच बैठेगी वो उसको चेंज करे, 3 जजों की बेंच उसको चेंज नहीं कर सकती। तो अभी 3 जजों की नई बेंच का जो डिसीजन दिया गया वो कि काफ़ी गलत है, क्योंकि ये एक दूसरे के विरुद्ध है। 2-3 जजों की जज ने पहले जजमेंट दिया था वो और जो अभी का जजमेंट है वो एक दूसरे के विरुद्ध है। तो बात ये राइटर ये कह रहे हैं कि बेंच में जो जजमेंट थी वो सदस्य थे वो ज़्यादा होने चाहिए थे। इसी के बाद में बात ये आती है, 2-3 राइटर हैं वो एडवाइजर मतलब एक तरह से सुझाव दे रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि भाई सुप्रीम कोर्ट की जो फंक्शनिंग है ना वो तो एक ठीक करनी होगी। इसके बाद में बात ये आती है कि सुप्रीम कोर्ट की बेंचों में डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है, कि मतलब एक बेंच ने जो डिसीजन दिया है सेम केसेस में सेम उसी तरह का डिसीजन होना चाहिए उतने ही बेंचों में। ऐसा नहीं है कि एक 3 जजों की बेंच वो कह रही है ऐसा ऐसा निर्णय दे रही है, दूसरी कह रही है कि नहीं भाई निर्णय उल्टा हो रहा है। तो इससे क्या होगा, इससे लोगों में एक तरीके से ना मतलब सुप्रीम कोर्ट के प्रति बिलीव नहीं रहेगा। लोग सोचेंगे कि यार अगर इस जजमेंट इस मतलब बेंच के पास जा रहे हैं अपन तो हमें निर्णय हमारे फेवर में मिलेगा, और अगर हम दूसरी बेंच के पास जाएंगे तो निर्णय वो अपोजिशन पार्टी के विरुद्ध मतलब फेवर में मिलेगा, तो हम इसके पास जाते हैं। तो इससे कैसे क्या कि सुप्रीम कोर्ट में आपस में खींचातानी हो जाएगी और तनातानी फैल जाएगी, जिससे क्या कि बेंच है वो इक्वल नहीं रहेगी, तो इससे सुप्रीम कोर्ट को नुकसान होगा और सुप्रीम कोर्ट की छवि वो धुलमिल हो जाएगी। तो ये सारे पॉइंट्स यहाँ पे डिस्कस किए गए हैं।
अब चलते हैं हम आगे अगले आर्टिकल में। अगला जो आर्टिकल है वो हमारे देश के स्कूली सिलेबस के बारे में है। आर्टिकल कंटेक्स्ट एक्चुअली है कि हमारे देश का जो स्कूली सिलेबस है इसको कम करने की बात थी कि बच्चों पे काफ़ी प्रेशर पड़ रहा है, तो क्यों ना स्कूल का सिलेबस है वो कम कर दिया जाए। अब देखो इसमें 2-3 जजमेंट बात पहले ये कही है कि भाई क्यों बात की गई थी, और उसके बाद मेनली जो राइटर वो विरोध करें कि स्कूल का सिलेबस है वो कम नहीं करना चाहिए। कम क्यों नहीं करना चाहिए वो राइटर अपने तर्क वो दे रहे हैं। सबसे पहली बात तो क्या क्या मामला क्या है वो देखते हैं। सबसे पहला सीन तो ये आता है कि भाई जो HRD minister Prakash Javadekar, उन्होंने भी कहा कि वह सिलेबस कम करना होगा क्योंकि जो क्रिएटिविटी है वो बच्चों में कम आ रही है और बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, सिलेबस में ज़्यादा दब रहे हैं। इसके बाद में महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने क्या किया था भाई, बोला कि मैथ्स को ऑप्शनल बना दो क्योंकि मैक्सिमम बच्चे हैं वो 10th के बाद में क्या करते हैं आर्ट्स सब्जेक्ट लेते हैं, तो आर्ट में तो मैथ का कोई लेना देना है ही नहीं। इसके बाद दिल्ली गवर्नमेंट ने भी क्या कि सिलेबस थोड़ा कम कर दिया ताकि बच्चों पर बोर्ड है वो कम पड़े। अब देखो यहाँ पे बात ये आती है कि कई बार कुछ लोग ये बोलते हैं कि भाई एक्स्ट्रा करिकुलर जो एक्टिविटीज़ होते हैं उसकी वजह से बच्चों का डेवलपमेंट ज़्यादा होता है, तो इसलिए हमें सिलेबस है वो कम करना चाहिए। बट यहाँ पे राइटर ये कह रहे हैं कि देखो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ से कोई सोल्यूशन नहीं होने वाला कि अगर बच्चे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ पे फोकस कर रहे हैं और सिलेबस पे फोकस नहीं करेंगे, क्योंकि देखो जो स्कूलों में 10th class से जो चीज़ें पढ़ाई जाती हैं वो बेसिक होती हैं, वो सभी के लिए कंपलसरी होती हैं। अगर वो बेसिक होती है वो तो एक तरह से फाउंडेशन है, अगर वो सारी चीज़ें बच्चों के पास नहीं रहेंगी तो बच्चों को नॉलेज है वो कम हो जाएगा। तो मतलब देखो यहाँ पे राइटर एक बात और ये भी कह रहे हैं कि देखो हमारे देश की जो स्कूल है ना उसमें क्या है रट्टा मार मेथड पर ज़्यादा फोकस किया जाता है, मतलब बच्चों में क्रिएटिविटी नाम की चीज़ तो होती नहीं है। बस स्टार्टिंग से बच्चों को इस चीज़ पर फोकस किया जाता है कि आपको क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेके आने, आपको मेरिट लेके आने, आपको टॉपर बनना है। उनको क्रिएटिविटी नाम की चीज़ उनमें डेवलप ही नहीं की जाती। मतलब पढ़ाने का मेथड है वो गलत है, हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो गलत है। हमें इन चीज़ों पर फोकस करना है, ना कि हमें सिलेबस है। क्योंकि देखो आगे आने वाला टाइम है ना, डिमांड बढ़ती जा रही है, हमें नई रिसर्च चाहिए, नई इनोवेशन चाहिए, नया सिलेबस, सब कुछ नया आ रहा है। तो ऑब्वियसली सारी चीज़ों की डिमांड बढ़े तो इसका मतलब क्या है कि हमारे पास डाटा बहुत सारा होना चाहिए, मतलब सिलेबस तो हमें ज़्यादा बढ़ाना और होगा, क्योंकि देखो डिमांड बढ़ रही है तो सीधी सी बात है ना कि सिलेबस तो बढ़ाना ही पड़ेगा ना, तभी तो चीज़ों की हम सारी चीज़ों को कवर कर पाएंगे। जैसे कि पहले क्या था, पहले कंप्यूटर एजुकेशन नहीं होती थी तो उस टाइम पे कंप्यूटर पढ़ाया नहीं जाता था तो सिलेबस कम था, जबकि आज कंप्यूटर एजुकेशन जरूरी होगा तो कंप्यूटर पढ़ाया जाने लग गया है। पहले क्या थर्ड लैंग्वेज नहीं पढ़ाई जाती थी और आजकल थर्ड लैंग्वेज वो पढ़ाई जाती है, इसके अलावा फॉरेन लैंग्वेज भी पढ़ाई जाती है। तो मतलब सिलेबस देखो आप खुद देख सकते हो कि धीरे धीरे हमारी डिमांड हो गई है कि भाई सिलेबस हमें बढ़ाना होगा। तो अगर ऐसे माहौल में आप ये बोल रहे हो कि सिलेबस कम कर देंगे तो वो कोई तर्कसंगत बात नहीं है। अब देखो वहाँ पे बात आती है कि वैल्यू एडिशन की, कि अगर हमें किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी नॉलेज में अगर वैल्यू एडिशन करना है तो हमारे पास नॉलेज होना चाहिए। विदाउट नॉलेज हम वैल्यू एडिशन कुछ कर ही नहीं सकते हैं। और यहाँ पे कुछ लोग ये तर्क देते हैं बाद में कि भाई जो लॉगरिथम वाला जो मैटर जो होता है ना स्टडी मटेरियल, जो हमने लॉगरिथम वगैरह हम यूज़ करते हैं, उस चीज़ों को हटा देना चाहिए क्योंकि वो तो हमारे लाइफ में कभी काम ही नहीं आती है। बट राइटर ये कह रहे हैं कि देखो जो ग्लोबल इन्वायरमेंट या ग्लोबल वार्मिंग के जो डाटा आते हैं ना उनमें लॉगरिथम का ही यूज़ किया जाता है, लॉगरिथम का ही। तो अगर लॉगरिथम ही हम हटा देंगे तो हमारे लिए जो भी नए सेक्टर में ग्लोबल वार्मिंग जैसे कोई भी डिसीजन है, ऐसे मामलों में हम रिसर्च वगैरह कैसे कर पाएंगे, तो ये सब्जेक्ट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। इसके बाद में कुछ लोग कहते हैं देखो भाई हिस्ट्री वगैरह हटा दो, क्या मतलब है हिस्ट्री को पढ़ाने का। बट राइटर ये कह रहे हैं कि देखो हिस्ट्री हमारे से जुड़ी हुई है, हमारे लोगों का जो योगदान है वो है, उस पर कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो हम उस चीज़ को नहीं हटा सकते एक लिमिट के बाद। ये चीज़ें कहने लायक ही हैं बट ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसके बाद में देखो ऑल ओवर राइटर ये कह रहे हैं कि देखो भाई हमारे देश में जो बच्चों में क्रिएटिविटी की कमी है, बस रट्टा मार पद्धति पे फोकस किया जा रहा है, इनोवेशन पे फोकस नहीं किया जा रहा है। इसी के साथ ही रीइमेजिनेशन है उस पर हमें फोकस करना होगा। मतलब सीधी सी बात ही है कि अगर हमें इनोवेशन पे भी फोकस करना होगा और इसी के साथ हमारी एजुकेशन क्वालिटी वो भी हमें बढ़ानी होगी। तो इसके लिए सबसे बड़ी बात यह है कि मैं स्कूली जो सिस्टम है, स्कूली जो पढ़ाई है हमारी, उसको रीइमेजिनेशन करना होगा। मतलब हमें पुनर्विलोकन करना होगा एक बार, उसके बाद देखना होगा कि हमारे सिस्टम में कमियाँ कहाँ हैं, एजुकेशन सेक्टर में कहाँ कमी आ रही है, कहाँ दिक्कत आ रही है कि बच्चे पूरा सिलेबस कवर नहीं कर पा रहे हैं। क्योंकि देखो बच्चे सिलेबस पूरा कवर नहीं कर पा रहे तो इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन एक तो है कि बच्चों को रट्टामार पद्धति की तरफ फोकस किया जाता है, बच्चों को प्रॉपर ढंग से सिस्टमेटिक ढंग से नहीं पढ़ाया जाता, सिलेबस है वो प्रॉपर सही ढंग से नहीं है। सिलेबस का प्रॉपर ढंग का मतलब है कि किसी क्लास में कोई सब्जेक्ट में ज़्यादा सिलेबस आएगा, किसी में कम आएगा, तो सिलेबस को तो प्रॉपर ढंग से डिवाइड किया जाए और उसको कि देखा जाए कि हाँ ये बच्चे के लिए इनफ है नहीं है, नई चीज़ों को ऐड किया जाए, कौन सी चीज़ों को हटाना है, वो सारा पूर्ण मूल्यांकन है वो करना होगा। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। अब चलते हैं हम आगे एक आर्टिकल। अगला जो आर्टिकल है वो माइनॉरिटी लैंग्वेज के बारे में है कि भाई काफ़ी सारी लैंग्वेज वो खत्म होती जा रही हैं। तो ये मेनली GS4 के लिए आर्ट एंड कल्चर वगैरह वहाँ पर भी यूज़ हो सकता है और GS3 में भी इसका कुछ यूज़ है वो कर, सॉरी GS4 के अंदर भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं KSSD वगैरह में, या इसके अलावा हिस्ट्री के फर्स्ट पेपर में भी हम इसका यूज़ है वो कर सकते हैं वहाँ पे। देखो आर्टिकल में ये चीज़ें बताई गई हैं कि भाई हमारे देश में नहीं पूरे वर्ल्ड की बात की जाए, मेनली हमारे देश का भी पॉइंट है वो इंक्लूड है इसमें कि भाई जो काफ़ी सारी लैंग्वेज हैं जो खत्म होती जा रही हैं। कई बार देखो हमने न्यूज़ पेपर में ऐसी न्यूज़ पढ़ी है कि भाई इस लैंग्वेज को बोलने वाला इंसान था, वो लास्ट इंसान था, वो आज मर गया। बट इसका मतलब क्या हुआ कि उस लैंग्वेज को बोलने वाला इंसान नहीं मरा भाई, उस लैंग्वेज को नहीं, उस लैंग्वेज से रिलेटेड जो कल्चर था वो भी खत्म हो गया है। तो राइटर ये कह रहे हैं कि देखो एक लैंग्वेज का खत्म होना का मतलब यह है कि उसका इकोसिस्टम है वो खत्म हो रहा है, जो सभ्यता थी उस लैंग्वेज से रिलेटेड, जो सिविलाइजेशन थी वो भी खत्म होती जा रही है। तो ऑल ओवर बात यह है कि लैंग्वेज को खत्म होने से हम काफ़ी जो शॉर्ट डेफिनेशन है वो नहीं सोच सकते, काफ़ी हमें ब्रॉड लेवल पर सोचना होगा। इसी के साथ बात ऐसी है कि देखो कुछ लोगों के द्वारा सजेशन दिए जाते हैं कि भाई जो लैंग्वेज खत्म होती है उसके पीछे रीजन्स क्या हैं। तो राइटर कह रहे हैं कि देखो एक तो इकोसिस्टम का नुकसान इस तरीके से होता है, जैसे कोई भी एग्जाम्पल ले लो कि कोई भी फॉरेस्ट है, उसके अंदर बीच के अंदर फॉरेस्ट के अंदर कोई भी ट्राइब रहती है, जैसे उस ट्राइब में 50 के आसपास लोग हैं, अगर उस फॉरेस्ट के अंदर वहाँ पे प्रोजेक्ट वगैरह लग गया तो मतलब क्या होगा कि उस ट्राइब को वहाँ से हटा दिया जाएगा। तो ऑब्वियसली वो 50 लोग वहाँ से हटेंगे तो ऐसा तो है नहीं कि वो सारे लोग एक जगह जाके बसेंगे, मतलब वो लोग क्या है अलग अलग जाके बसने लग जाएंगे, क्योंकि तो एक जगह तो उनको प्रॉपर जगह मिले ना मिले काफ़ी सारे इशूज़ हो जाते हैं। तो अगर वो लोग अलग अलग जाके बसे तो क्या होगा, वो अपनी सभ्यता को धीरे धीरे छोड़ देंगे, मतलब वो अपनी लैंग्वेज वगैरह जो अपना कल्चर है उन सबको छोड़ देंगे। तो इससे होगा क्या, इससे जो कल्चर है, जो सभ्यता है वो खत्म होती जाती है। इसके बाद में बात ये आती है कि कई बार क्या होता है कि ट्राइब होती है उनका विकेंद्रीकरण किया जाता है, तो विकेंद्रीकरण से भी सभ्यता है वो ट्राइब वो बिखर, मतलब जो ट्राइब है जो लैंग्वेज है वो टूट जाती है। वो कैसे टूट जाती है, जैसे फॉर एग्जाम्पल इसी का एग्जाम्पल ले लो कि जंगल के अंदर कुछ सारे मतलब किसी फॉरेस्ट में लोग रह रहे हैं, अगर उनको वहाँ से हटा के अलग जगह उनको पुनरावासित किया जाता है और वहाँ पे दूसरी Languages वगैरह, दूसरी सभ्यता कल्चर वगैरह है, तो वो लोग ओबियसली उस कल्चर को फॉलो करने लग जाएंगे, क्योंकि उन्हें लगेगा कि यार हम भी यहाँ के लोगों के साथ घुल मिल लेते हैं ताकि हमें भी फायदा होगा। तो इससे क्या होगा कि उन लोगों की जो ट्राइब, उस ट्राइब की जो भी समस्याएं थी वो और ज़्यादा गंभीर हो जाएंगी। मतलब बात ऐसी है कि भाई अगर जो लैंग्वेज धीरे धीरे खत्म होती जा रही हैं वो हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। स्कूलों में भी केवल गिनी चुनी लैंग्वेज है वो पढ़ाई जाती हैं जो कि मेजोरिटी में होती हैं। जो छोटी छोटी माइनॉरिटी कम्युनिटी के द्वारा जो लैंग्वेज बोली जाती है उनकी तरफ फोकस नहीं किया जाता है। तो राइटर कह रहे हैं कि हमें इनकी तरफ फोकस करना चाहिए और जो जो कुछ ऐसे एरिया है कि भाई जहाँ पे पर्टिकुलर कोई स्पेसिफिक ट्राइब रहती है उसकी तरफ भी हमें ध्यान है वो देना है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। तो फिलहाल आज की डिस्कशन में इतना ही। Thank you very much for discussion.